दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं 33 क्रॉस 44 house plan की। जैसा कि आप स्क्रीन पर देख रहे होंगे, इसी मॉडल को डिस्कस करने वाले हैं। यह मॉडल बहुत ही बेहतरीन है और यहाँ पर पार्किंग की भी व्यवस्था मैंने की है और सामने आपको फील्ड भी देखने को मिल रही होगी। तो इसी मॉडल को डिस्कस करूंगा प्रॉपर तरीके से। आप इस फील्ड को ग्रीन एरिया में भी कन्वर्ट कर सकते हैं, हालांकि मैंने बाउंड्री नहीं क्रिएट की है। तो ये मॉडल आपका बहुत ही सुपर होने वाला है और 33 क्रॉस 44 में बेहतरीन सा मॉडल है। आज हम डिस्कस करेंगे, तो बने इस वीडियो में लगातार। मैं हूं पवन झागड़े और आप देख रहे हैं अपना channel small house plan. Small house plan पर दोस्तों आपको लगातार अपडेटेड नए नए मॉडल्स, नए नए डिजाइन मिलते रहते हैं, जो आप देखकर एक आइडिया ले सकते हैं घर बनवाने के लिए। तो आज का जो प्लान है 33 क्रॉस 44 उसे डिस्कस करते हैं। तो सबसे पहले मैं इसे जूम करके दिखाता हूँ। यहाँ पर ये देखिए स्लोप टाइप का जो गांव में खपरैल वाला डिज़ाइन होता है वो मैंने क्रिएट किया है। उसमें छोटा सा ये एक और डिज़ाइन क्रिएट किया, उसी के नीचे कार पार्किंग का एरिया रखा है। ये आप पिलर देख रहे होंगे जो रेड कलर के हैं, वाइट कलर के पिलर्स हैं। और यहाँ पर ये फ्रंट एलिवेशन है, मैं यहाँ पर मैंने कुछ पेड़ वगैरह लगा रखे हैं कलरफुल और कुछ गमले रखे हैं। ये आपका पानी वाला जिसे फवारा होता है वो लगा हुआ है, क्योंकि यहाँ पर आगे फील्ड आपकी काफ़ी ज़्यादा है, इस वजह से मैंने इसे एडजस्ट कर दिया है। और ये आपका बड़ा सा कार पार्किंग है, लगभग आपका 20 फीट का। और ये इसके बाद और आपको एक पोर्च टाइप, बारंदा टाइप का सॉरी मिलता है, या इस आगे बोल सकते हैं आपका जगह मिलता है। तो ये तो इसका ग्राउंड फ्लोर है और ये स्लोप है जहाँ से आप गाड़ी पार करेंगे, स्टेयर्स है जहाँ से आप ऊपर जाएंगे। अब सबसे पहले इसके हम ग्राउंड फ्लोर की बात करते हैं, क्योंकि ये तो ओवरऑल मॉडल है। तो ग्राउंड फ्लोर की अगर हम बात करें तो ये इसका ग्राउंड फ्लोर, ये पिलर जो आप देख रहे हैं मैंने एक साथ क्रिएट किए हैं डायरेक्ट 20 फीट के, तो आप इसे इग्नोर कर सकते हैं आधा आधा। तो आप जैसे ही स्टेयर्स के माध्यम से ऊपर जाएंगे तो ये देखिएगा पोर्शन बिल्कुल अलग है कार पार्किंग वाला। इसके बाद आपको फिर खुला स्पेस मिलता और, और ये इसका मेन डोर है जहाँ से एंट्री करेंगे। यहाँ पर एक मैंने इस साइड राइट हैंड साइड में एक बेडरूम क्रिएट किया है जिसमें एक विंडो लगा दिया है वेंटिलेशन के लिए। ये एक ग्लासेस का इसमें डोर और विंडो शामिल है, इससे एंट्री करेंगे तो आप एक रूम टाइप में, में प्रवेश करते हैं, इसे ओपन लिविंग एरिया बोल सकते हैं, क्योंकि यहाँ एक रूम भी है और इसी से एंट्री भी होगी आपके मकान के अंदर के लिए। इसके बाद ये बेडरूम है तो आप आ जाते हैं लिविंग हॉल में, एक बड़ा सा हॉल क्रिएट किया है। इस हॉल से आप, ये आपका किचन एरिया है, यहाँ पर देखिएगा मैंने विंडो दिया था बाहर से वेंटिलेशन के लिए, तो ये किचन एरिया है, किचन में जाने के लिए डोर है। और ये आपकी स्टेयर्स हैं, यहाँ से आप चढ़ेंगे। यहाँ पर मैंने उल्टा लगा दिया है, आप इसे सीधा करा सकते हैं। यहाँ से ऐसे चढ़ना होगा, इधर आके इधर टर्न होना होगा। उसी के नीचे लेट एंड बाथ एक क्रिएट किया है। इसके बाद इसे जब आप हॉल से बाहर से एंट्री करके इस वाले लिविंग हॉल में जाते हैं, रूम में जाते हैं, इसी रूम से आपका फ्रंट वाले बेडरूम में मैंने एंट्री दिया है, क्योंकि मेन डोर यही होगा, तो आप यहाँ से इस रूम में एंट्री कर सकते हैं। इसके बाद इस वाले हॉल से इस रूम में एक एंट्री पॉइंट मैंने दिया है, ये डोर दिया है प्रॉपर तरीके से। इस रूम के लिए सबसे पीछे मैंने एक अटैच्ड लेट एंड बाथ बना सकते हैं अगर आप चाहें तो, क्योंकि ये एक लेट एंड बाथ मैंने और क्रिएट किया है। एक इधर लेट एंड बाथ है क्योंकि घर, घर काफ़ी बड़ा है, तो एक लेट एंड बाथ मैंने ये और क्रिएट कर दिया है। तो आप इस वाले एरिया को एज अ ड्रेसिंग रूम इस्तेमाल कर सकते हैं, पूजा घर इस्तेमाल कर सकते हैं, जो आपका आ, मन करे वो कर सकते हैं। तो ओवरऑल अगर घर की बात करें तो दो बेडरूम ये है, एक, एक तीसरा बेडरूम, एक बड़ा सा हॉल, एक लेट एंड बाथ, एक लेट एंड बाथ, ये एक ड्रेसिंग रूम, एक किचन और कार पार्किंग और फ्रंट में बड़ा सा स्पेस आपको तैंतीस बाई चवालीस फीट में देखने को मिलता है। तो बेहतरीन सा ग्राउंड फ्लोर मैंने यहाँ पर क्रिएट किया, मैं जूम करके और आपको दिखा देता हूँ जिससे आपको इसका रियलिस्टिक व्यू वगैरह देखने को मिल जाए प्रॉपर तरीके से। तो तैंतीस बाई चौवालीस फीट का ग्राउंड फ्लोर। अब हम बात करते हैं इसके फर्स्ट फ्लोर की। तो जैसे आप फर्स्ट फ्लोर पर आते हैं स्टेयर्स के माध्यम से तो पूरा डिजाइन सिमिलर वैसा ही है, देखिएगा पूरा प्रॉपर तरीके से अंदर सारा चीज़ डिक्टो वही है। और सिर्फ जो आगे वाला बेडरूम था उसमें मैंने ये पिलर देकर एक जो गांव में खपरेल होता है उसका डिज़ाइन जो कि एक ट्रायंगुलर शेप का बनता है वो क्रिएट किया है। इसे घर के आपको लुक को बेहतरीन एक लुक मिल जाता है और बेहतरीन चीज़ बन जाती है। इसके बाद जो आगे था मैंने इसको थोड़ा और इंक्रीज करके ये जो एरिया था उसको एज आ कहते हैं लिविंग एरिया टाइप में कन्वर्ट कर दिया, छज्जे में कन्वर्ट कर दिया और एक ग्रिल इस्तेमाल कर दिया जो कि आपका ईंटों का है और उसमें मैंने झरोखे टाइप के काट दिए। इसके बाद यहाँ से आएंगे और ये वाला जो एरिया बाहर छूट रहा था उसको भी मैंने एक बालकनी टाइप का बना दिया है, तो ये भी आपका बालकनी हो जाता है। अब जैसे आप स्टेयर्स माध्यम से आएंगे तो सबसे पहले वही सारी चीज़ें हैं, वहीं पे एक ये बेडरूम, ये एक ये बेडरूम, एक ये और किचन और सारी डिक्टो वही है, सब कुछ वही है। सिर्फ ये डिजाइनिंग लुक मैंने चेंज कर दिया है प्रॉपर तरीके से घर का। लास्ट फ्लोर की बात करें तो लास्ट फ्लोर पर कुछ भी डिजाइन नहीं किया, साढ़े तीन फुट का चारों तरफ बाउंड्री, फ्रंट में ग्रिल या रेलिंग इस्तेमाल की स्टील का। तो ये पूरा प्रॉपर तरीके से तैंतीस बाई चवालीस फुट में प्लान बनकर रेडी हो जाता है। आपको कैसा लगा ज़रूर बताया करें, वीडियो को लाइक ज़रूर किया करें, शेयर किया करें, सब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लें ऐसे ही वीडियो पाने के लिए। और मैं पेड सर्विस भी चलाता हूं दोस्तों, अगर आप किसी भी टाइप का घर का नक्शा बनवाना चाहते हैं तो आप हमें कांटेक्ट कर सकते हैं व्हाट्सअप नंबर पे हमारे, लेकिन वो एक पेड सर्विस, इसका विशेष ध्यान रखें। इस वीडियो को लाइक कर दें। Thanks for watching.